वीवो ने इस महीने में अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में दो प्यारा सा स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया है। ऑफलाइन पर लॉन्च किया है Vivo Y200 को और ऑनलाइन पर लॉन्च किया है Vivo T2 Pro को। जब आप दोनों फोन का स्पेसिफिकेशन साइड बाय साइड देखते हो आप ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हो, क्योंकि दोनों फोन की प्राइस में सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज का अंतर है। आपका मेहनत का पैसा मैं बर्बाद नहीं होने दूंगा। आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डिटेल कंपेयर करके आपका कंफ्यूजन को मैं क्लियर कर दूंगा। ये दोनों फोन से कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होगा ये जानने के लिए वीडियो आप थोड़ा टाइम देकर एंड तक देख लीजिए। तो कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की बॉक्स कंटेंट से। तो दोनों फोन को जब आप अनबॉक्स करोगे, चार्जर से लेकर टीपीयू केस तक सब कुछ मिल जाता है बॉक्स के अंदर, बाहर से आपको कुछ भी नहीं लेना है। खैर दोनों फोन का जो बैक पैनल है वो ग्लास का बना हुआ है, लेकिन Vivo Y200 का जो बैक पैनल है वो मैट फिनिशिंग के साथ आता है। Vivo T2 Pro का जो बैक पैनल है वो ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ आता है। जब आप Vivo Y200 को हाथ में लोगे एक प्रीमियम फील देगा। Vivo T2 Pro जब आप हाथ में लोगे थोड़ा सा स्लिप करता है। बाकी दोनों फोन के पीछे की तरफ क्रैशेस वगैरह नहीं आता है, लेकिन Vivo T2 Pro में पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट का निशान आता है। देखो भाई, Vivo T2 Pro बहुत ज्यादा हल्का है Vivo Y200 से। ये फोन सिर्फ 178 ग्राम का आता है और Vivo Y200 193 ग्राम का आता है। Vivo T2 Pro का फ्रेम बहुत ज्यादा पतला है और Vivo Y200 का फ्रेम थोड़ा सा मोटा है और फ्लैट डिजाइन के साथ आता है। खैर दोनों फोन के पीछे में डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक ऑरा लाइट और एक एलईडी फ्लैश लाइट है। जब आप दोनों फोन को फ्रंट साइड से देखोगे, दोनों फोन सेंटर पंच होल के साथ आता है। बेजल और चेन बहुत ही छोटा रखा है। दोनों फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है। तो डिजाइन के मामले में आप कोई भी एक फोन को चूज कर सकते हो, दोनों फोन बढ़िया डिजाइन के साथ आता है, लेकिन दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज नहीं कर पाओगे। अच्छी बात तो ये दोनों फोन में मल्टीपल 5G बैंड्स का सपोर्ट मिलता है। ज्यादा बैंड्स 5G के साथ Vivo T2 Pro आता है। दोनों फोन में 4G प्लस कंटिन्यू रहता है, क्योंकि जब आप ऑनलाइन गेम खेलोगे दोनों फोन में पिंग बहुत ही कम मिलने वाला है। खैर दोस्तों, दोनों फोन में एमोलेड डिस्प्ले है। जब आप कंटेंट देखोगे देखने का मजा तो नेक्स्ट लेवल हो जाता है। इसका डिस्प्ले अच्छा है ये पता होने से पहले आपको पहला डिसाइड करना होगा आपको कर्व डिस्प्ले चाहिए या फ्लैट डिस्प्ले चाहिए। अगर आपको कर्व डिस्प्ले चाहिए तो Vivo T2 Pro आपके लिए हाजिर है। अगर आपको फ्लैट डिस्प्ले चाहिए तो आप Vivo Y200 की तरफ देख सकते हो। डिस्प्ले का साइज थोड़ा सा बड़ा है Vivo T2 Pro में, 6.78 इंच एमोलेड डिस्प्ले है इसमें, और Vivo Y200 में 6.67 इंच एमोलेड डिस्प्ले है। दोनों फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, हर ऐप में काम भी करता है। लेकिन ब्राइटनेस की बात किया जाए, Vivo T2 Pro में 1300 निट्स का पीक ब्राइटनेस है और Vivo Y200 में 800 निट्स का पीक ब्राइटनेस है। Vivo T2 Pro में आप YouTube पर 4K में HDR कंटेंट देख सकते हो और Vivo Y200 में आप फुल HD में वीडियो को देख सकते हो। दोनों फोन में जब आप वीडियो देखोगे देखने का मजा नेक्स्ट लेवल हो जाता है, लेकिन आप गौर से देखोगे तो कलर एक्यूरेसी थोड़ी सी बेटर आ रहा है Vivo T2 Pro में। तो कहना कहीं दोस्तों यहाँ पर डिस्प्ले में विनर रहता है Vivo T2 Pro। दोनों फोन हाल फिलहाल में लेटेस्ट एंड्रॉइड 13 में रन हो रहा है और दोनों फोन में फनटच OS 13 है। दोस्तों दोनों फोन में प्री इंस्टॉल ऐप वगैरह है, हॉट ऐप्स हॉट गेम्स के चक्कर भी है और दोनों फोन में जो OS है इसमें आपको थोड़ी बहुत बग्स देखने को मिल जाएगा। इंटरेस्टिंग बात है दोस्तों, दोनों फोन आता है पीछे की तरफ 64 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ और दोनों फोन में OIS भी है। दोनों फोन शानदार फोटो क्लिक करता है, लेकिन कलर एक्यूरेसी की तरफ देखा जाए Vivo T2 Pro colour को हल्का सा बूस्ट करता है और Vivo Y200 colour को बूस्ट नहीं करता है। जो नॉर्मल कलर है वही प्रेजेंट कर रहा है हर फोटो में। लेकिन स्काई की कलर की बात किया जाए तो मुझे Vivo T2 Pro का जो स्काई का कलर है वो मुझे सबसे अच्छा लगा है। जब आप ह्यूमन फोटो खींचोगे स्किन टोन को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है Vivo T2 Pro। हर फोटो में येलो टोन आता है इस Vivo T2 Pro में और Vivo Y200 में थोड़ा सा ब्लू टोन शेप आता है। जब आप फोटो को जूम करोगे दोनों फोन में डिटेलिंग अच्छा देखने को मिल जाएगा। पोर्ट्रेट मोड में फोटो जब आप क्लिक करोगे वीवो में ऑटोमेटिकली 2x zoom हो जाता है, जो DSLR की तरफ फोटो क्लिक करता है। Y200 में जूम वगैरह नहीं होता है, ये नॉर्मल सा 1x zoom में फोटो क्लिक करता है। दोनों फोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। दोस्तों कलर बूस्ट के चक्कर में मैंने देखा यार Vivo T2 Pro मेरा टी शर्ट का कलर को पूरी पूरी चेंज कर दिया है। Vivo Y200 colour को बूस्ट नहीं करता है, इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा टी शर्ट का जो कलर है वो एक्यूरेट रखा है। बाकी स्किन टोन की बात किया जाए तो यहाँ पर बैक कैमरे की तरह यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। लाइटिंग पोजीशन को Vivo T2 Pro इतनी अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर पाता है। Vivo Y200 selfie camera में लाइट को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है, मेरा फेस को हार्ड लाइटिंग सिचुएशन पर ब्राइट करके रखता है। Vivo T2 Pro की बैक कैमरा से आप 4K में 30 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो और Vivo Y200 के बैक कैमरा से आप फुल HD में 30 FPS में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। दोनों फोन ठीक ठाक वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है। दोनों फोन के सारे फोटो सैंपल और वीडियो सैंपल देखने के बाद मुझे लग रहा है दोस्तों यहाँ पर बैक कैमरा में साफ साफ विनर है Vivo T2 Pro और सेल्फी कैमरा में विनर है Vivo Y200। लेकिन दोस्तों परफॉर्मेंस में किंग है Vivo T2 Pro। इसमें Dimensity 7200 चिपसेट है और Vivo Y200 में 4 Gen 1 चिपसेट है। AnTuTu स्कोर ज्यादा आपको Vivo T2 Pro में देखने को मिल जाएगा। इसका AnTuTu स्कोर जैसे ज्यादा है, डे टू लाइफ यूज में ये फोन कभी भी हैंग वगैरह नहीं करता है और अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर देता है। ऐसे भी दोनों फोन का ऐप ओपनिंग बहुत ज्यादा फास्ट है। लेकिन दोस्तों मुझे पता है आपको चाहिए गेमिंग फोन, तो आप आंख बंद करके Vivo T2 Pro को ले लीजिए। इसमें BGMI जैसा गेम 60 FPS में चलता है और Vivo Y200 में BGMI जैसा गेम 40 FPS में चलता है। जायरो दोनों फोन में मस्त मिल जाता है, लेकिन गेम खेल के मजा आएगा दोस्तों Vivo T2 Pro में। अच्छी बात तो ये दोनों फोन गेम खेलने के दौरान हीट वगैरह नहीं करता है। दोनों फोन में eight G B one twenty eight G B variant मिलता है जो L P D D R four X के रैम के साथ आता है और UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप है। दोनों फोन में रैम मैनेजमेंट ऑलमोस्ट सेम मिलता है। लेकिन दोस्तों दोनों फोन आता है सिंगल स्पीकर के साथ, तो लाउडनेस दोनों फोन में बराबर मिल जाएगा। दोनों फोन में डुअल माइक है, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। वीवो के डायलर के साथ दोनों फोन आता है। अब दोनों फोन में चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। Battery बैकअप आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा Vivo Y200 में, क्योंकि इसमें 4800 mAh की Battery है। इनबॉक्स आता है 44 वाट की एडेप्टर के साथ और Vivo T2 Pro आता है 4600 mAh Battery के साथ, इनबॉक्स आता है 66 वाट की एडेप्टर के साथ। अगर आपको फास्ट चार्जर चाहिए तो आप Vivo T2 Pro की तरफ देख सकते हो। अगर आपको अच्छा Battery बैकअप चाहिए तो आप Vivo Y200 की तरफ देख सकते हो। तो अब मेन मुद्दे की बात करते हैं, ये दोनों फोन से कौन सा फोन बेस्ट है और कौन सा फोन को आपको खरीदना चाहिए। Vivo Y200 eight G B one twenty eight G variant का प्राइस है twenty one thousand nine hundred ninety nine rupees. Vivo T2 Pro का eight G B one twenty eight G variant का प्राइस है twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees. तो दोनों फोन की प्राइस के बीच में टू थाउजेंड रुपीज का अंतर है। मैं ये दोनों फोन को यूज कर लिया तो मेरा ओपिनियन सुन लो भाई। अब टू थाउजेंड रुपीज ज्यादा देकर Vivo T2 Pro को ले लीजिए। ये फोन Vivo Y200 से कई गुना बेहतरीन फोन है। ये फोन डिस्प्ले में विनर रहा है, कैमरा के मामले में भी विनर है, परफॉर्मेंस में तो ये फोन किंग है। उसी के साथ इसमें फर्स्ट चार्जर भी मिलता है। अगर आप टू थाउजेंड रुपीज ज्यादा दे सकते हो तो Vivo T2 Pro आपके लिए बेस्ट होगा। अगर आपका बजट टाइट है तो आप Vivo Y200 की तरफ देख सकते हो। मेरे हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट है मैंने तो बता दिया, आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट हो रहा है आप भी मुझे कमेंट में बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन अलग-अलग होता है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके दोस्त के साथ शेयर कर देना, उसका और हमारा दोनों का मदद हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।